कहा जाता है कि टेकनोलोजी का प्रभाब बुक रीडर्स पर भी पड़ा है। रीडर्स किताबों में रूची नहीं दिखाते हैं। इसके बजाए वो कम्प्यूटर पर नेट के द्वारा पढ़ना पसंद करते हैं। जबकि ऐसा नहीं है। एक्जिबेशन ग्राउंड सेक्टर 34 में लगे बुक फेर में लोगों की भीर ने इस बात को जुटला दिया है। बुक लवर्स और लिट्रेचर में रूची रखने वाले लोगों ने भारी संख्या में आकर इस बुक फेर में अपनी मौजूदगी दर्श करवाई। दिल्ल में हर बार यहां से अच्छा रिस्पोंस मिलता है। इस बुक फेर में विदेशी किताबों के साथ बच्चों की किताबे, कुकिंग, रेसिपी, फोटोग्राफी, ट्रैवलिंग, पेंटिंग, ड्राइंग, लिट्रेचर से जुड़ी हजारों किताबे उपलप्त हैं। पंचकुला से आए अश्वनी कुमार ने बताया कि वह स्फियर में अपनी पूरी फैमिली के साथ आए हैं। उन्होंने यहां हिटलर की किताब खरीदी हैं। जिसकी बजार में कीमत आट सो रुपे की हैं। और यहां उन्होंने धाई सो रुपे में इसे प्रापत किया आपने कौन कौन सी बुप परचेस किया है। तो आप कुखिंगे में भी शौक राखे तो इस एसी क्या खास बात है आपने जो हिखिले की वोग जिसे पच्चेस की बाहर से महँगी बहुत है यहां से सस्ती है चालीस परसंट सस्ती है तो इस करके यहां से क्रीदना पुसंद किया और इस बुग फेर में क्या खास लेगा सब कुछ खास है एक तो हर तरह की लिट्रेचर की किताब है फिक्शन किताब भी है जो बाहर भी मुश्किल से मिलते हैं यहां पर अराम से मिलगी है सेकिनेंड किताब है बाकि अधर आर्टिटेक्ट की किताब है साइंस की किताब है मैडजीन पढ़ी है काफी तरह की अलग